We are going to discuss these theories. सबसे पहले इंपॉर्टेंट होती है कि what is trade. Trade क्या होता है? ट्रेड का मतलब होता है exchange of goods. This can be done in terms of two goods, जैसे बायलैटरल है, मेरे पास चावल है, आपके पास गेहूं है, and we exchange the things and ultimately both end up in getting the desires. जो भी चीज़ें जिसकी भी ज़रूरत है वो पूरी कर दी गई हैं। दूसरी होती है with the medium of exchange, जिसके थ्रू आप ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, जैसे मैं पैसे दे रहा हूँ, आपके पास सामान है, एंड then ultimately जो भी हमारे बीच में ट्रेड होनी है, जो भी ट्रांजेक्शन्स होनी है वो हो जाएंगी। तो these kind of two things generally happen. इसके अलावा आप लोगों ने एसडीआर का भी नाम सुना होगा। This SDR जो कि बेसिकली आईएमएफ की करेंसी है। So SDR, special drawing rights. Special drawing rights क्या होती है कि आईएमएफ जनरेट करता है, आईएमएफ देता है, और एसडीआर के साथ खास बात यह है कि ये according to the share in the IMF, जैसे जैसे कंट्रीज के बीच में शेयर है उतना ही ये डिस्ट्रीब्यूट होता है। सपोज मान लेते हैं कि 100 एसडीआर जनरेट किया गया आईएमएफ के द्वारा, तो आप मान लेते हैं यूएस के पास, यूएस के ओनरशिप जो है वो 16% है, इंडिया की ओनरशिप मान लेते हैं कि 2% है, इसी तरीके से जापान एंड चाइना अपनी ओनरशिप है। तो होगा क्या, इस 100 का यहाँ पर 16 शेयर चला जाएगा, 2 शेयर यहाँ इंडिया के पास चला जाएगा, अकॉर्डिंगली जिसकी जितनी वेटेज है, जितनी जिसकी कोटा है उतना ही इसको मिल जाता है। जनरली होता क्या है कि this happens as a medium of trade. जैसे यूएस को मान लेते हैं इंडिया के साथ में ट्रेड करना है, तो this SDR can be used. ये generally international medium of exchange को और बढ़ाने के लिए किया जाता है। तो या तो आप डॉलर में करिए, या फिर आप यूरो में करिए, या फिर किसी अदर करेंसी में भी कर सकते हैं आप, लेकिन ये दोनों ज़्यादा प्रोमिनेंट होती हैं। येन भी आप कर सकते हैं, पाउंड में कर सकते हैं, और अल्टीमेटली या तो आप एसडीआर में कर सकते हैं। तो ये होती है कुछ इकोनॉमिक्स की बेसिक थ्योरीज है, क्योंकि हम लोग आज की डिस्कशन में इकोनॉमिक्स के बारे में ही ज़्यादा बातें करेंगे और समझने के लिए this is very important and we are going to take several examples so that you should have a crystal clarity in this topic. तो ट्रेड का मतलब आपको समझ में आ गया। सेकंड थिंग होती है कि why do countries trade. Simple सी बात है, हर एक कंट्री के पास अपने रिसोर्स नहीं होते हैं। कुछ कंट्री एग्रीकल्चरली स्ट्रांग होती है, कुछ कंट्री रिसोर्स वाइज स्ट्रांग होती है, कुछ कंट्रीज टेक्नोलॉजी में स्ट्रांग होती है, तो कुछ कंट्रीज सर्विसेज में स्ट्रांग होती हैं। तो अब या तो आप अपने एग्रीकल्चर करिए और बाकी जितनी भी चीज़ें हैं उसको भी आप करिए, बट उसमें आप लॉस सहिए और इसमें आप बेनिफिट लीजिए। तो ये जनरली कंट्रीज के द्वारा नहीं किया जाता है। होता क्या है, based on this globalization world what exactly happen, जो कंट्री जिस चीज़ में माहिर है वही काम करती है और बदले में एक दूसरे के एक्सचेंज कर लिया जाता है। जैसे मान लेते हैं जर्मनी, जर्मनी ऑटोमोबाइल के लिए वर्ल्ड वाइड फेमस है। और वहीं इंडिया के बारे में बात करें तो agriculture wise world wise famous है। चाइना सबको पता है, चाइनीज आइटम मैन्युफैक्चर्ड गुड्स इसमें वर्ल्ड वाइड फेमस है। तो होता क्या है कि एग्रीकल्चर मीडियम और जर्मनी का जो ऑटोमोबाइल है ये दोनों आपस में एक्सचेंज कर लेते हैं अपने material, obviously based on some parameters, based on some costing, उसके बेसिस पे ये डिसाइड कर लिया जाता है। तो इस तरीके से because of the resource scarcity and better efficient trade countries जो है वो ट्रेड करती हैं। हालाँकि इस ट्रेड करने में कई सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं और उस इन्वॉल्वमेंट का ही नाम है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। क्वेश्चन ये उठता है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है। अगर आप इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड से होंगे या फिर कॉमर्स बैकग्राउंड से होंगे तो आपको पता होगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है। Let me give you some examples अगर आप किसी अदर बैकग्राउंड से हैं तो। जैसे मान लेते हैं कि इंडिया है और साथ में हम लोग जर्मनी का नाम ले रहे हैं तो जर्मनी का ही केस ले लेते हैं। तो अब इंडिया में आपको पता है कि एग्रीकल्चर काफ़ी अच्छी होती है और वहीं दूसरी ओर यहाँ पर ऑटोमोबाइल काफ़ी अच्छा होता है। अब यहाँ पर मान लेते हैं कि इंडिया के पास सपोज 100 करोड़ रुपीस हैं और मान लेते हैं ऑटोमोबाइल मतलब जर्मनी के पास भी 100 करोड़ ही रुपीस हैं। 100 करोड़ में अब इंडिया क्या कर रहा है कि यहाँ पर एग्रीकल्चर काफ़ी डेवलप्ड फॉर्मेट में है, तो इंडिया 80 करोड़ रुपीस में मान लेते हैं, एक काम करते हैं 50-50 लेके चलते हैं, 50 करोड़ रुपी में मान लेते हैं एग्रीकल्चर किया गया और 100 टन, 100 टन जो है वो कोई प्रोड्यूस लेकर के आए, मान लेते हैं गेहूँ, एग्रीकल्चर ही मतलब कि वीट लेकर के आ गया, वीट उगा लिया गया। और बचे हुए 50 करोड़ में क्या किया गया कि 10 गाड़ियाँ बना दी गई। तो 10 गाड़ियाँ मान लेते हैं 10 बीएमडब्ल्यू बना दी गई, बीएमडब्ल्यू, ओके, तो ये गाड़ी बना दी गई। अब यहाँ पर अगर आप अपॉर्चुनिटी कॉस्ट देखेंगे तो opportunity cost for BMW is too high because 100 ton जहाँ पर आप वीट ले रहे हैं, ऑन द अदर हैंड 10 बीएमडब्ल्यू गाड़ी, तो एक तरीके से आप 10 बीएमडब्ल्यू गाड़ी का दाम 100 टन बोल सकते हैं। This is quite the same thing, देखिए एक ही चीज़ है। वहीं अगर जर्मनी के पास आते हैं तो जर्मनी क्या करता है, अपने अगेन 50 करोड़ रुपीस का ये एग्रीकल्चर में यूज़ करता है और 50 करोड़ रुपीस में ऑटोमोबाइल बनाता है। मान लेते हैं कि यहाँ पर 100 बीएमडब्ल्यू गाड़ियाँ बन जाती हैं, बीएमडब्ल्यू, और यहाँ पर 50 करोड़ रुपीस में मान लेते हैं कि केवल और केवल 10 टन ही वीट उगा पाते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर BMW, 100 BMW is equal to 10 ton of wheat. तो अब इंडिया के साइड में देखेंगे तो opportunity cost for this BMW is too high, बहुत ज़्यादा है। और वहीं जर्मनी के पास देखेंगे तो एग्रीकल्चर की जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है इज टू हाई। तो what will happen, जर्मनी और इंडिया एक दूसरे के साथ आपस में कोलैबोरेट करेंगे और कह देंगे कि भाई देखो I am good in automobile, then I will invest all my money into the automobile sector. And similarly India को ये कहा जाएगा you are good in agriculture and you should invest all the thing, all the money, all the capital in your, uh, this agriculture thing, and ultimately we will exchange the items. तो देखेंगे क्या कुछ है, लेकिन एक आइडिया लग गया होगा आपको कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है। छोटा सा एग्जांपल और ले लेते हैं, थोड़ा सा ये हैवी एग्जांपल हो गया, बेसिक एग्जांपल लेके चलते हैं। मान लेते हैं कि आपको आज, अम, आइसक्रीम खाने का बहुत मन कर रहा है, मान लेते हैं आइसक्रीम मार्केट में टोटल मान लेते हैं कि 100 आइसक्रीम्स हैं, सपोज 100 आइसक्रीम्स हैं और इसके लिए 100 पीपल भी हैं, मान लेते हैं 100 पीपल हैं। अब आपको मन कर रहा है आइसक्रीम बहुत खाने का मन कर रहा है, आप कह रहे हैं कि 100 के 100 मैं खरीद लूँगा अकेले, तो you have sufficient funds, मान लेते हैं आपके पास बढ़िया से पैसे वैसे हैं, आपने सारे आइसक्रीम खरीद लेने की कैपेसिटी है, खरीदा नहीं आपने, कैपेसिटी है, और मान लेते हैं खरीद भी लिए हैं, चलिए 100 आइटम्स आपने खरीद लिए। अब आपके पास, अब आपके पास कोई दूसरा बंदा आता है, वो कहता है कि यार ऐसा है, मेरा भी मन कर रहा है आइसक्रीम खाने को, तो एक काम करो, इस 100 आइसक्रीम में से 2 आइसक्रीम के बदले में मैं तुम्हें एक ओरियो दूँगा। अब आपको कह रहा है यार ये तो सही चीज़, ये तो सही अपना डील बैठ गया, ओरियो भी मिल जाएगा 2 आइसक्रीम दे करके। तो यहाँ पर 2 आइसक्रीम के बदले एक Oreo is the opportunity cost for Oreo, कि आप ओरियो चाहते थे, ओरियो की आप डिमांड रख रहे हैं और वो 2 आइसक्रीम के बदले में आपको दे दिया जा रहा है। तो इसी को बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। लाइक कि जिस चीज़ की आप डिमांड, जिस चीज़ के बारे में आप सोच रहे हैं, वही चीज़ अगर आपको किसी दूसरे खुद के रखे हुए आइटम से अगर मिल जाए तो उसी को बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो what is the opportunity cost about any product, इसको बोलते हैं हम लोग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। क्लियर हो गया क्या चीज़ अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब? ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज ऑयल है, ऑयल हमें पता है कि हम लोग इसराइल, सऊदी अरेबिया यहाँ से इंपोर्ट करते हैं। सो मान लेते हैं कि सऊदी अरेबिया के पास में 100 लीटर ऑयल है, लेकिन इनके पास पानी नहीं है, 1 लीटर पानी है मान लेते हैं। तो यानी कि 1 लीटर पानी का दाम कितना हो गया, 100 लीटर ऑफ पेट्रोल। और वहीं इंडिया के बारे में अगर बात किया जाए तो इंडिया में 100 लीटर वाटर है लेकिन 1 लीटर पेट्रोल है। तो यहाँ पर पेट्रोल की जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो इंडिया के रिस्पेक्ट में अगर देखेंगे तो पेट्रोल की जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है। 100 लीटर पेट्रोल की ज़रूरत पड़ेगी 1 लीटर पानी में, मतलब सॉरी 100 लीटर्स ऑफ वाटर है 1 लीटर पानी में। So there is lot more opportunity cost for this oil. On the other hand Saudi Arabia में उल्टी चीज़ है। Then what will happen, India will export वाटर और बदले में इंपोर्ट कर लेगा सऊदी अरेबिया से पेट्रोल। तो इस तरीके से ये आपस में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपको समझ में आ गई होगी कि या क्या होती है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। किसी भी आइटम की जो डिज़ायर है, ज़रूरत है, उसके बदले कित, मतलब कितने आइटम के बदले आप क्या देना चाहते हैं, उसी को बोलते हैं opportunity cost. This is I guess crystal clear to you now. अब देखिए हमारे पास दो तरीके की थ्योरीज आती हैं इस पूरे के पूरे इकोनॉमिक्स में, इकोनॉमिक्स को समझने के लिए। एक होती है जिसको हम लोग बोलते हैं, वन सेकेंड, जिसको हम लोग बोलते हैं थ्योरी ऑफ एब्सोल्यूट एडवांटेज, जिसे हम लोग बोलते हैं एडम स्मिथ की थ्योरी। और एक दूसरी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं theory of comparative advantage, that is David Ricardo की theory. And these both theory, ये दोनों जो दो थ्योरी हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोनों की थ्योरी को एक बेसिक तरीके से देख लेते हैं। मान लेते हैं this is India, ठीक है, और एक ले लेते हैं चाइना, ले लेते हैं, चलिए चाइना, ठीक है। और दोनों को मैं for the sake of simplicity मैं दोनों को ही एग्रीकल्चर वाइज ही कंपेयर करने वाला हूँ। सो मान लेते हैं कि यहाँ पर है वीट और यहाँ पर है मान लेते हैं राइस, ठीक है। इंडिया में मान लेते हैं कि हंड्रेड एकड़, हंड्रेड टन जो है, या काम करते हैं हंड्रेड किलो जो है वो गेहूँ होता है, और मान लेते हैं कि टेन किलो जो है वो राइस होती है। This is just a raw data. वहीं चाइना में अगर बात कर लिया जाए तो चाइना में मान लेते हैं कि यहाँ पर वीट जो है वो रिलेटिवली कम होती है, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि फिफ्टी किलो जो है वो वीट होती है और मान लेते हैं कि हंड्रेड ट्वेंटी किलो जो है वो राइस होती है। क्लियर? अब यहाँ पर ये दोनों जो कॉस्ट लिखी गई है, मतलब ये दोनों जो प्रोडक्शन लिखा गया है वो हंड्रेड करोड़ रुपी पे लिखा गया है, ठीक है। तो हंड्रेड करोड़ रुपी में हंड्रेड किलो गेहूँ होती है और टेन किलो राइस होती है। ऑन the other hand fifty kilo गेहूँ होती है और एक सौ बीस किलो जो होता है वो राइस हो जाती है। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एब्सोल्यूट एडवांटेज क्या है with respect to wheat, India के पास है, क्योंकि इंडिया के पास ज़्यादा है भाई, सीधी सी बात है। और अगर वही देखेंगे चाइना को, तो चाइना राइस में एब्सोल्यूट है, क्योंकि भाई सीधी सी बात है इंडिया से ज़्यादा है। लेकिन दोनों के बीच में ट्रेड कैसे होगा, कैसे ट्रेड होगा? अब यहां पर सीधी सी बात है, इंडिया अब दोनों चीज प्रोड्यूस नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, इस बात के बारे में बताता है हमारा थ्योरी ऑफ कंपैरेटिव एडवांटेज। जैसे अगर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड थ्योरी देखेंगे with respect to Adam Smith, होगा क्या कि अगर इंडिया को फिफ्टी किलो गेहूं की ज़रूरत है और अगर मान लेते हैं फिफ्टी किलो राइस की ज़रूरत है, तो होगा क्या कि फिफ्टी किलो जो एक्स्ट्रा बना हुआ गेहूं है वो चाइना को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और बदले में जो फोर्टी किलो एक्स्ट्रा राइस की ज़रूरत है वो चाइना से इंपोर्ट कर लिया जाएगा। और at the end of the day दोनों के बीच में देख लिया जाएगा कि कितना हमारा फाइनल, अ, कॉस्ट आ रही है। तो अल्टीमेटली दोनों की कॉस्टिंग देख ली जाएगी, ऐसा एडम स्मिथ साहब का कहना है।
लेकिन वहीं दूसरी ओर जैसे ही हम लोग डेविड रिकार्डो के बारे में बात करें तो अब थोड़ा सा सिचुएशन बदल जाता है। सिचुएशन क्या बदलती है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, मान लेते हैं suppose again the same thing we are going to discuss. मान लेते हैं कि इंडिया ही है और दूसरे साइड में चाइना ही है, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने लिया है वीट और यहाँ पर मान लीजिए हम लोगों ने लिया है राइस। यहाँ पर 100 करोड़ रुपीस है। 100 करोड़ रुपीस में गेहूँ या तो 100 किलो बनाया जाएगा या फिर 10 किलो राइस बनाई जाएगी। यानी कि अगर मान लेते हैं 200 करोड़ रुपए अगर लगा दिया जाए तो ऑब्वियसली आपका टोटल प्रोडक्शन मिला करके 110 किलो हो जाएगा, ठीक है। और वहीं दूसरी ओर चाइना के केस में आ जाते हैं तो यहाँ पर 50 किलो गेहूँ थी और यहाँ पर 120 किलो जो है वो राइस है। तो इसको भी अगर 200 करोड़ लगा दिया जाए तो टोटल मार करके कितना हो गया, 170 किलो। दोनों की कॉस्ट अगर देखेंगे तो आपको 400 करोड़ रुपी में, 400 करोड़ रुपी में कितना टोटल मिल गया, 280 किलो। अब इसमें आपका गेहूँ भी है, इसमें चावल भी है, ठीक है, 280 किलो ये हुआ। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 100 करोड़ रुपये आपको लगाना पड़ रहा था 100 किलो में, तो यानी कि इंडिया के लिए जो वीट की कल्टीवेशन है वो रिलेटिवली सस्ती है, क्योंकि यहाँ पे ratio one is to one का बैठ रहा है। और वहीं 100 करोड़ रुपए लगाने के बाद आप खाली 10 किलो अगर गेहूँ, 10 किलो चावल उगा पा रहे हैं तो इंडिया के लिए ये घाटे का सौदा है। वहीं अगर चाइना के पास देखेंगे तो 100 करोड़ रुपए लगा करके ये केवल 50 किलो अगर गेहूँ उठा रहे हैं और 100 किलो लगा करके चावल 120 किलो उठा रहे हैं, तो इन, अ, चाइना के लिए चावल उगाना ये ज़्यादा बेनिफिशियल है। कहने का मतलब ये है कि किसी भी प्रोडक्ट की या किसी भी लेबर फोर्स की इफिशियंसी के लिए it is very important कि जिस काम में आप अच्छे हैं वही काम करिए। जैसे कि आप लोगों ने एक डायलॉग भी सुना होगा कि, um, if you are good at something तो never do it for free. And the same thing again यहाँ पर भी वही चीज़ है कि जिसमें आप अच्छे हैं वही काम करिए, because जो भी आप दूसरा काम करेंगे it is going to be a damage, it is going to be a bad affair for you. तो ये आपके लिए घाटे का सौदा हो जाएगा। तो एज पार्ट ऑफ रिजल्ट होगा क्या, चूँकि ग्लोबलाइजेशन हो गया है, होगा क्या कि इंडिया और चाइना ये दोनों मिल करके एक साथ आएँगे और कहेंगे देखो भाई ऐसा है कि मैं गेहूँ में अच्छा हूँ तो मैं गेहूँ उगा लूँगा, तुम चावल में अच्छे हो तो तुम चावल उगा लेना। तो होगा क्या कि अब जो अपना टोटल रिसोर्स इंडिया के पास में है 200 करोड़ रुपए, उसके 200 करोड़ रुपए से ये अपना 200 किलो ये अपना गेहूँ उगा लेगा। तो this is गेहूँ। और वहीं चाइना के बारे में देखेंगे तो 200 करोड़ में ये टोटल अपना सारा पैसा लगा देंगे चावल उगाने में, और 240 किलो जो होता है वो लगा लेंगे राइस। तो यानी कि अब क्या हुआ, आफ्टर the collaboration 400 crore rupees में इन लोगों ने 440 किलो अनाज उगा लिया, गेहूं और चावल, और पहले कितना था 280, अब कितना हो गया 440। So you can see the jump. और अल्टीमेटली क्या होगा कि आपस में फिर ये लोग अपना जो आइटम है वो शेयर कर लेंगे based on the again some formula use करेंगे और ultimately they will redistribute their जो भी रिसोर्स है। So as part of result आपको ये दिखा there is a comparative advantage. अगर हम लोग मिल के काम करेंगे तो there will be comparative advantage and the only reason is कि हम लोग अब जिसमें अच्छे हैं वो और अच्छा कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए दो फायदे हैं। एक फायदा कि आपका रिसोर्स ज़्यादा हो गया, आप देख ही सकते हैं रिसोर्स आपका ज़्यादा हो गया, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, अब होगा क्या कि जिसमें आप अच्छे हैं उसमें आप रिसर्च भी अच्छा कर सकेंगे and then you will be able to, uh, develop more and more new research. और इस तरीके से आर एन डी अच्छा करेंगे तो आपका टेक्नोलॉजी भी अच्छा होगा और फिर आपका जो प्रोड्यूस है, आपका जो प्रोडक्ट है वो और अच्छा होते जाएगा। तो this 440 is going to be 500, 600 and multiple, uh, जो भी मल्टीप्लायर है वो आगे होते जाएगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि कंपैरेटिव एडवांटेज का काफ़ी फर्क आ जाता है, ऐसा डेविड रिकार्डो ने कहा था। तो ये जो डेविड रिकार्डो की थ्योरी है आई गेस अब आपको क्लियर हो गई होगी। यहाँ पर देखिए आपको यही ध्यान रखना है कि कंट्रीज एक साथ आएंगी, there will be a contract and based on that contract countries will develop its produce. Clear हो गया क्या चीज़ है। तो इस तरीके से थ्योरी ऑफ कंपैरेटिव एडवांटेज के बारे में हम लोगों ने देखा। तो यहाँ पर देखिए इस थ्योरी में कुछ अजम्पशंस भी हैं, वो अजम्पशन भी आपको डेवलपमेंट के दौरान में, डिस्कशन के दौरान में आपको समझ तो आ गया होगा, लेकिन जो चीज़ें हैं वो फटाफट हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आप यही बोल सकते हैं, labour will be limited, labour जो है वो लिमिटेड रहेगा। इसके अलावा दो कंट्री चाहिए होती है, there will be only two country, दो से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, otherwise there will be problem. So दो कंट्री होगी, both of them produce the same two commodities, जैसे चावल और गेहूं हम लोगों ने लिया, वो दोनों सेम होनी चाहिए, अदरवाइज अगेन अगर कोई भी हेट्रोजीनियस हो गया, कोई भी तीसरा एलिमेंट आ गया तो फिर ट्रेड में प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि सीधी सी बात है। Labour is the only factor of production. अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लेबर ही लिया जा रहा है। Supply of labour is unchanged, supply जो है वो अनचेंज्ड रहेगी, लिमिटेड रहेगी लेकिन अनचेंज्ड रहेगी, जैसा हो रहा है वैसे ही रहेगा। बाकी सारे जो लेबर यूनिट्स है वो होमोजीनियस रहेंगे, अदरवाइज हमारा जो कैलकुलेशन है, हमारी जो एक तरीके से आप कह सकते हैं परचेजिंग पावर जो है वो बदल जाएगी otherwise. Taste are similar in both the countries, गेहूं चावल दोनों चाहिए ही चाहिए, ऐसा नहीं कि गेहूं से काम चला लेंगे या चावल से काम चला लेंगे। The labour cost determine the price of the two commodity, labour cost ही जो होती है वो डिटरमाइन करेगी। जैसा कि हम लोगों ने गेहूं और चावल के दाम ले लिए थे, बेसिकली वो पर लेबर कॉस्ट है, तो लेबर कॉस्ट जो होती है वो डिटरमाइन करती है price. The production of commodity is same under the law of constant cost और रिटर्न। तो कांस्टेंट कॉस्ट मतलब कि वही जो इक्वल, मतलब कि जो क्यूमुलेटिव अमाउंट है उस पर हम लोग देख रहे हैं वो कांस्टेंट रेट पर रहेगी। The two countries trade on the barter system. सीधी सी बात है, गेहूँ चावल आपस में बार्टर ट्रेड करेंगे और इसमें कहीं पर भी transaction based on the hard currency नहीं होगी। टेक्नोलॉजिकल नॉलेज is unchanged, पहले जो चीज़ जानते थे उसी को यूज़ करेंगे because that is going to be, the production is going to be constant. तो इस वजह से टेक्नोलॉजी नॉलेज अनचेंज रहेगी। Factor of production as, uh, factor of production are perfectly mobile within each country, however they are immobile between the two countries. तो इस तरीके से सीन रहेगा। Free trade is undertaken between the two countries, trade barriers and restriction in the movement of commodities are absent. तो इस तरीके से यहाँ पर ये हमारा, uh, you can say कि अजम्पशंस हो जाते हैं डेविड रिकार्डो की थ्योरी के लिए। बाकी डेविड रिकार्डो की थ्योरी तो हम लोगों ने डिस्कस कर ही ली है, और बाकी कुछ और भी अजम्पशंस हैं जो कि स्ट्रेट फॉरवर्ड ही हैं, तो उनको आप समझ सकते हैं खुद ही देख करके, ठीक है। एक्सचेंज रेट वगैरह का सही केस आ जाता है, तो ये केस है। तो डेविड रिकार्डो की थ्योरी आप लोगों को I guess समझ में आ गई होगी। लेकिन देखिए यहाँ पर कुछ लिमिटेशन और कुछ क्रिटिसिज्म भी है हमारे इस डेविड रिकार्डो की थ्योरी के लिए। और वो सिंपल सी बात है, आप लोकेट भी कर लिए होंगे कि यहाँ पर कैपिटल और करेंसी इन दोनों को एक माना गया है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कॉस्ट और capital are two different things. Capital का मतलब होता है कि कोई कंट्री कितना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप की हुई है, जैसे चाइना, चाइना ने इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा डेवलप किया हुआ है, तो ऑब्वियसली उनकी जो कॉस्ट होगी वो अलग हो जाएगी और कैपिटल अलग हो जाएगा। जैसे छो-, छोटा सा एग्जांपल के तौर पे बात करते हैं, जर्मनी, जर्मनी और इंडिया में ऑब्वियसली अब आप कैपिटल पर कभी चेंज नहीं कर सकते हैं। अब जैसे इनकी कैपिटल काफ़ी हाई होगी, इनकी कैपिटल काफ़ी लो होगी, लेकिन यहाँ पर लेबर काफ़ी हाई होगा और यहाँ पर लेबर नहीं होगा। तो इस तरीके से अब क्या होगा कि ये दोनों के दोनों आपस में कंपीट करेंगे अलग-अलग चीज़ों के लिए। फॉर एग्जांपल छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे जर्मनी है, मान लेते हैं कि जर्मनी के, जर्मनी जो है वो ऑटोमोबाइल बनाता है, जैसे मान लेते हैं ऑटोमोबाइल, और इंडिया मान लेते हैं एग्रीकल्चर करता है, जैसा कि हम लोगों ने देखा था। तो ऑटोमोबाइल के लिए obviously the most important thing is the capital, capital important है। एग्रीकल्चर के लिए फिर लेबर इंपॉर्टेंट है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर इंडिया ऑटोमोबाइल में जाएगा तो it is going to be a huge problem for India. और उसी तरीके से अगर एग्रीकल्चर में जर्मनी जाता है there will be huge problem because there is a shortage of labour in that, uh, country. जबकि जो हमारे रिकार्डो साहब थे उन्होंने कैपिटल और लेबर इन दोनों को अलग से नहीं कंसीडर किया, इन्होंने केवल और केवल कैपिटल, सॉरी लेबर को ही कंसीडर किया। तो this is one of the criticism. तो इन्होंने केवल और केवल लेबर कॉस्ट को ही कंसीडर किया था और बाकी जितने भी नॉन लेबर, अ, कॉस्ट हैं उसको इन्होंने एक, अ, छोड़ दिया था, इग्नोर कर दिया था। The theory consider all labour force to be homogeneous. However, in reality labor is heterogeneous due to different grades and kind. अलग-अलग जगह पर अलग-अलग रहेगा। परफेक्ट कंपटीशन भी इन्होंने माना था, तो वो भी एक तरीके की अजम्पशन भी कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म में बदल जाती है। The theory assume similar taste for all, और जबकि ऐसा होता नहीं है, हर एक कंट्री की ऐसी नहीं है ज़रूरतें सेम हो, हर एक कंट्री की अपनी अलग-अलग हो सकती हैं। The theory assume that a fixed proportion of labour is used in the production of all commodity. However, in reality, utilization of a production of labor depend on the type of commodity being used. किस तरीके की कमोडिटी यूज हो रही है। इसके अलावा theory has an unrealistic assumption of constant cost. हम लोगों ने बात कर लिया था कि भाई 100 करोड़ में इतना बनेगा, 200 करोड़ में इतना बनेगा, and that will be constant. तो ये एक तरीके से क्रिटिसाइज करने वाली बात है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि एक ही बराबर कांस्टेंट कॉस्ट रहे। टेक्नोलॉजी चेंज हो सकती है, कॉस्टिंग चेंज हो सकती है, लेबर फोर्स बदल सकता है, मतलब कई सारे और भी फैक्टर्स ऐड होकर के उसकी कॉस्ट को बदल सकते हैं। However, the large scale production lead to cost reduction. अब जैसे हम लोगों ने लास्ट क्लास में ही बात किया था कि एक बेसिक प्राइस होती है हर एक फर्म की, उसके ऊपर में जैसे ही आप जाएँगे उसकी प्राइस जो है वो डिक्रीज करने लगती है, क्योंकि उनका खर्चा निकल गया है। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें कंसीडर नहीं की, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कांस्टेंट कॉस्ट माना गया है। Transport cost play an essential role in determining the trade off pattern, जबकि ऐसा इन्होंने नहीं माना, इन्होंने इसे इग्नोर कर दिया था, इंडिपेंडेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट कॉस्ट इन्होंने माना है, जो कि एक क्रिटिसिज्म है। The assumption of the factor of production being mobile internally is unrealistic and the factor do not move freely from one region to the another or one industry to the another. Greater the degree of specialization of industry, the immobile the factor will be. सीधी सी बात है। The assumption of the theory of having only two country and the two commodity is very unrealistic, क्योंकि अब सीधी सी बात है, इंडिया में मान लेते हैं कि गेहूँ चावल ये सब खा रहे हैं, और यूएस में अगर जाएँगे तो वहाँ पे सीरियल्स ओट्स ये सब खा रहे हैं, तो there will be problem again. तो इस तरीके से जो टू कमोडिटी टू कंट्री वाला केस है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर फेल हो जाता है। Every country, uh, implements restriction on the movement of goods. अब कुछ नहीं तो डब्ल्यूटीओ की नॉर्म्स ही आ जाती हैं, and thus tariff and trade restriction play an important role in world import and export. However, the theory assume free and perfect competition market. तो ये भी कहीं ना कहीं एक क्रिटिसिज्म ही है। The theory assumes full employment, जबकि ऐसा केस नहीं होता है। इनफैक्ट कोई ऐसी कंट्री ही नहीं है जहां पर फुल्ली एम्प्लॉयमेंट वाला केस आ जाए। The country may or may not want to trade a commodity due to military, strategic और डेवलपमेंटल कंसिडरेशन. जियोपॉलिटिकल इश्यूज भी कई बार होते हैं, जैसे ईरान के साथ ही आप देख लीजिए कि आज की डेट में ईरान के साथ इंडिया ट्रेड करना तो चाहता है, but because of the pressure from the US it is not able to trade properly with the Iran. Not only with respect to Iran, even, uh, European Union is not able to trade with the Iran. Because of that there are again problems.
तो ये कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम है जो कि रिकार्डो ने नहीं कंसीडर किया था। Ricardian theory consider only the supply side of the world trade and neglect the demand side. तो डिपेंड करता है ना कई बार, देखिए इकोनॉमिक्स में demand and supply actually decide the cost, not the kind of production. तो इस वजह से ये थ्योरी कहीं ना कहीं जो है वो फेल हो जाती है। हालाँकि इस थ्योरी को आप फेल नहीं बोल सकते हैं because, uh, it is actually helping in forming groups, जैसे इकोनॉमिक यूनियन, इकोनॉमिक ग्रुप्स ये सब बनाया जाता है ना, तो ये कहीं ना कहीं इसकी थ्योरी की मदद से ही बनाया जाता है। The theory only explain the two countries gain from international trade, but the theory fail to explain how the gain from the trade are distributed between the two countries. कैसे कैपिटल और लेबर के बीच में आपस में एक सामंजस्य बनाया जा रहा है, सिंक बनाया जा रहा है, वो नहीं बताया। इनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए हैक्शर ऑहलिन ने एक मॉडल प्रोड्यूस किया था। इसको एच ओ मॉडल भी कहा जाता है। देखिए आपके सिलेबस में बिल्कुल नहीं है, लेकिन अगेन केवल और केवल सरफेशियल हम लोग पढ़ाई करेंगे ताकि अपने आंसर को हम जस्टिफाई कर सकें इस हैक्शर ऑहलिन मॉडल के थ्रू। हैक्शर जो साहब थे ये एक्चुअली प्रोफेसर साहब थे और ऑहलिन जो है वो इनका स्टूडेंट था, पीएचडी स्कॉलर था, और अल्टीमेटली दोनों लोगों ने मिलकर के एक मॉडल निकाला था। ये मॉडल रिकार्डो की थ्योरी पर एक इम्प्रूवमेंट थी। रिकार्डो ने जो जो प्रॉब्लम्स नहीं मतलब डिस्कस किए थे वो सारी चीज़ें यहाँ पर हैक्शर एंड ऑहलिन ने डिस्कस किए थे। हैक्शर और ऑहलिन के मॉडल में एक चीज़ सिंपल है, वो ये है कि यहाँ पर इन्होंने कैपिटल और लेबर को दो अलग-अलग कंसीडर किया। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर बात कर लेते हैं, a very famous example and, uh, this is not relevant for you, कभी भी आंसर में मत लिखिएगा जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। हम लोग केवल थ्योरी को समझने के लिए प्योर इकोनॉमिक्स समझने जा रहे हैं जो कि आपके सिलेबस के बाहर है, तो ध्यान से समझिएगा। केवल होता क्या है, यहाँ पर मान लेते हैं कि this is a curve for automobile, this is मान लेते हैं ऑटोमोबाइल का एक कर्व है। इस कर्व का मतलब ये है कि यहाँ पर मान लेते हैं कि इस वाले एक्सिस पर कैपिटल है, दूसरे वाले एक्सिस पर मान लेते हैं कि लेबर है। होता क्या है कि अब किसी भी, जैसे ये सिंगल कॉस्ट है, ऑटोमोबाइल की सिंगल कॉस्ट है, आप किसी की भी ऑटोमोबाइल की किसी भी कॉस्ट को जांचने के लिए दो चीजें कर सकते हैं। या तो आप कैपिटल को बढ़ा लीजिए तो लेबर आपकी घट जाएगी, यानी कि आप मशीनरी लगा लीजिए लेबर घट जाएगा, और वहीं या तो आप मशीनरी मत लगाइए और लेबर फोर्स लगा लीजिए। तो अल्टीमेटली मान लेते हैं कि यहाँ पर अगर 10 लाख की गाड़ी का दाम है तो ये भी 10 लाख है, 10 लाख है, 10 लाख है, 10 लाख है, 10 लाख है। बस अंतर ये है कि अगर आप कैपिटल 50% इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो हो सकता है 10% ही केवल आपको लेबर लगाना पड़े, या फिर अगर आप 10% केवल कैपिटल लगा रहे हैं तो हो सकता है आपको 50% लेबर लगाना पड़ जाए। तो ये लेबर और कैपिटल के बीच में ग्राफ बताता है, और ये बेसिकली हम लोग ऑटोमोबाइल के सेक्टर में जर्मनी का ग्राफ मान लेते हैं ड्रॉ किए हैं।
क्लियर? इसी तरीके से एक दूसरा ग्राफ भी ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग, and this is the graph for the India. And, uh, इसका एक काम करते हैं, कलर बदल देते हैं ताकि क्लियरली दिखे, ठीक है। इसको ले लेते हैं black. Okay, so this is the curve for India. मान लेते हैं ये इंडिया का कर्व है और यहाँ पर ये जो कर्व हम लोगों ने बनाया हुआ है ये जर्मनी का कर्व है। तो यहाँ पर एक पॉइंट ये था, एक पॉइंट ये था, मतलब अलग-अलग पॉइंट्स हैं। खैर ये पॉइंट की हमें ज़रूरत नहीं है। This is the thing. And same यहाँ पर भी होगा, कैपिटल और, अ, this labour का इन्फ्यूज़न होगा। अब हमें पता है इंडिया में ऑब्वियसली लेबर बहुत ज़्यादा है, कैपिटल की थोड़ी सी कमी है, तो हम लोग क्या करते हैं, this kind of curve यहाँ पर बनेगा, ठीक है, जहाँ पर लेबर की अधिकता रहेगी। अब सीधी सी बात है, हम लोग डेमोग्राफिक डिविडेंड में गुजर रहे हैं। इनफैक्ट इस, अ, एग्जाम्पल का आप यूज़ कर सकते हैं कभी भी जब डेमोग्राफिक डिविडेंड का क्वेश्चन आता है तो, ठीक है, कोई नहीं लिखेगा लेकिन आप लोग लिखिएगा, and this will fetch you higher marks, ठीक है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके जो आर्ग्यूमेंट है उसको जस्टिफाई कर रही है और वो भी मॉडल के थ्रू कर रही है। तो this is going to be unexpected for the examiner also and, uh, this is going to fetch you more marks, तो इस वजह से ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या केस है कि कैपिटल इनका अच्छा है, यहाँ पर केस है, और इंडिया का केस आप लोगों ने समझ लिया क्या है। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने एक जो कंसिडरेशन मतलब अजम्पशन लिया था वो ये लिया था कि budget will be similar, budget for Germany and India will be similar, एक जैसा होने वाला है। तो यानी कि अगर एक जैसा होने वाला है तो सीधी सी बात है, मान लेते हैं कि this is the budget for Germany और मान लेते हैं this is the budget for, मान लेते हैं कि इंडिया। तो यहाँ पर इनके बजट के हिसाब से ये एक पॉइंट बना और इनके बजट के हिसाब से यहाँ पर एक पॉइंट बना जो कि इस, अ, जर्मनी का केस हो गया। अब सिंपल सी बात है कि अगर इंडिया को ऑटोमोबाइल बनाना है, आप जैसे यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एग्रीकल्चर कर रहे हैं, इंडिया को अगर ऑटोमोबाइल बनाना है that means India को इस कर्व पर किसी भी पॉइंट पे जाना पड़ेगा। और अगर जर्मनी को, सॉरी, जर्मनी को अगर मान लेते हैं एग्रीकल्चर करना होगा तो अपने कर्व को नीचे ले आना पड़ेगा, यानी इस कर्व पे कहीं जाना पड़ेगा। तो अब देखिए जो जर्मनी का बजट है वो ऑब्वियसली हायर है as compare to the India. तो अब Germany can do agriculture also but it does not have the labour force and that is why it will be, uh, not beneficial for Germany to do the agriculture thing, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके रिसोर्स का वेस्टेज हो जाएगा। और ऑन the other hand अगर इंडिया को अपना बजट इंक्रीज कर ले then only he will be able to, India will be able to, uh, manufacture the automobiles. So what will happen ultimately, इस पूरे के पूरे कर्व का अल्टीमेट कंक्लूजन यही है कि जो कंट्री जिस चीज को करने में, अ, आप कह सकते हैं कि पोटेंशियल रखती है वही चीज वो बनाएगी। जैसे इंडिया एग्रीकल्चर हो गया और जर्मनी हो गई ऑटोमोबाइल के लिए। Ultimately they will exchange the items और फिर इस तरीके से ट्रेड कर लेंगे। क्लियर हो गया क्या चीज़ है हेक्शर और ऑलिन का मॉडल। केवल यहाँ पर इन्होंने जो इस तरीके से कैपिटल और लेबर है इसको अलग-अलग कंसीडर कर लिया था, क्योंकि रिकार्डो ने कंसीडर नहीं किया था, and that is why it has it is a improvement over the Ricardo theory. Otherwise जो चीज़ें हैं वो मोर लेस सेम है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको मॉडल कुछ ये दिखेगा two cross two cross two, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है बताइए। Two cross two cross two का मतलब ये है, टू का मतलब दो कंट्री इन्वॉल्व होगी, जैसे कि आपका जर्मनी और इंडिया। दो आइटम यहां पर इन्वॉल्व होंगे, जैसे ऑटोमोबाइल एंड एग्रीकल्चर। इसके अलावा दो फैक्टर कंसिडर किए जाएंगे, वो भी आपको दिख रहा होगा, एक हो गया आपका कैपिटल और दूसरा हो गया आपका लेबर। तो इस मॉडल को हेक्शर ऑलिन मॉडल को कई बार two cross two cross two model भी कहा जाता है, तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। फटाफट इनकी थ्योरी के कुछ छोटे-छोटे अजम्पशन है उनको फटाफट देख लेते हैं, ताकि हमारा ये जो मॉडल है ये भी क्लियर हो जाए और हम लोग इस पूरे के पूरे ट्रेड थ्योरी को समझ लें। तो it is the, it is based on the assumption to pertain two cross two cross two model of Heckscher and Ohlin. देख लिया हम लोगों ने, समझ भी लिया हम लोगों ने अच्छे से। चलिए, it is assumed that there is only two nation. देखा हम लोगों ने जर्मनी और इंडिया, यही केवल दो चीजें होंगी। दूसरा, दो ही गुड होंगे, जैसे कि ऑटोमोबाइल एंड एग्रीकल्चर, और दो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन रहेंगे, जैसे कि labour and capital. For producing the goods both nation use the same technology and they are uniform factor of production. ठीक है, in both the countries good X is labour intensive और दूसरा कैपिटल इंटेंसिव होगा। जैसे कि जर्मनी के केस में ऑटोमोबाइल कैपिटल इंटेंसिव था और इंडिया के केस में ये एग्रीकल्चर लेबर इंटेंसिव हो गया था। The taste and preference in the both the countries are the same. और ये देखिए कहीं ना कहीं एक सब्जेक्टिव आइटम है और इसे हमें कंज्यूम करना ही पड़ेगा कभी भी अगर हम कोई भी ट्रेड करते हैं तो। In both the nations the assumption of constant return of scale is applicable. दोनों कंट्री आपस में ही एक्सचेंज करेंगे and this is a must condition and this was assumed by Heckscher Ohlin model. In both the nations specialization in production is not complete. सीधी सी बात है। Goods and factor market in both nation are perfectly competitive, मतलब अपना हंड्रेड परसेंट वो दे ही रहे हैं। There exist perfect mobility of factor in production within each country, मतलब कोई भी रोक टोक, कोई भी ईरान जैसा केस यहाँ पर नहीं आएगा। साथ दोनों ही कंट्री आपस में बेरोक टोक यहाँ पर ट्रेड करेंगे, एक्सचेंज करेंगे। There are two restriction or limitations to the free flow of international trade, that is there exists no transportation cost, और बाकी कोई भी और अगर कॉस्ट आएगी तो वो यहाँ पर मान्य नहीं होगा। It is assumed that there exists full employment of all resources in both the nations and there will not be any underemployment, जो कि अगेन काफी सब्जेक्टिव चीज है।
और लास्टली आ जाती है हमारी एक और assumption, the export and import between the nation are balanced. It means that total value of export will be equal to the total value of import in both nation. तो इसी वजह से एक्सचेंज भी करेंगे और अपनी जो भी चीज़ें हैं उसको पूरा कर लेंगे। तो इस तरीके से हम लोगों ने ट्रेड थ्योरी को पूरी, जितनी भी ट्रेड थ्योरीज हैं हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया। अब देखिए इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी आ सकते हैं, and I have given you two more questions here for you to solve. One question is discuss the validity of trade theories in the present day globalization. Discuss कर सकते हैं आप इसको। आप लोग शुरू करिएगा 1991 एलपीजी रिफॉर्म ऑफ इंडिया से। Do not write the LPG reform of India, आप केवल और केवल 1980 के जो गल्फ वॉर है उसके बाद में जो शिफ्ट हुई थी, जैसे ईरानियन रिवोल्यूशन हुआ था एंड देन, uh, कह लीजिए कि यूएसएसआर डिसइंटीग्रेशन हुआ था, इंडिया का एलपीजी रिफॉर्म आया था और उसके बेसिस पे फिर जो ग्रुपिंग हुई थी और अल्टीमेटली 1996 वाला जो डब्ल्यूटीओ नॉर्म है उन सबको लेकर के आप लिख सकते हैं। लेकिन keep in mind this is not a economy question, this is a geography question and that is why you have to use the geography, you have to use the models only to explain your arguments कि कैसे चीज़ें बदल रही हैं, कैसे geography इस पूरी की पूरी इकोनॉमिक्स को चेंज कर रही है। जियोपॉलिटिकल थ्योरीज भी लेकर के आएंगे और जियो इकोनॉमिक थ्योरीज भी आप लेकर के आएंगे। क्वेश्चन लिखिएगा, then only you will be able to understand how exactly we can write this question in a geographical manner, otherwise you will end up in writing very general answer. और मैं वो नहीं चाहता हूं कि आप जनरल आइटम लिखें इन सारी थ्योरीज को पढ़ने के बाद। दूसरी क्वेश्चन है discuss the advantage of countries to form, to form है, this is not from, to form economic union and groups. तो again this is very simple question, but the only challenge is how to write it.